हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी लोग। मेरा नाम है सुनील बिश्नोई और आप लोगों के लिए आज का जो HTET का पेपर Morning Shift का है उसके सटीक आंसर आप लोगों को शेयर कर रहा हूं मैं। यानी कि 3 दिसंबर 2023 के Morning Shift में जो HTET का एग्ज़ाम गया है उस एग्ज़ाम के सटीक आंसर हम लोग यहाँ पे पढ़ने और सीखने वाले हैं। आप बताइए मुझे कमेंट में कि आपके टोटल मार्क्स कितने बने हैं और क्या आपको यकीनन हमारी क्लासेस से बेनिफिट भी मिला है क्या, वो भी आप शेयर कर सकते हैं। एक सवाल पूछा गया था 1857 के रिवॉल्ट से लेके यानी कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान निम्नलिखित में से किसने रोहतक में ब्रिटिश ठिकानों पर आक्रमण किया। ये वाला सवाल अगर क्वेश्चन पढ़ें तो थोड़ा हो सकता है कंफ्यूज आपको आ, करने के लिए दिया हो सवाल इस टाइप का, लेकिन ऑप्शन जो है ना बहुत इजी है। ऑप्शन देख के इसका आंसर बहुत आसानी से टिक किया जा सकता था, क्योंकि इमाम अली के बारे में आपने बहुत बार पढ़ा है कि वो Panipat से संबंधित है, तो ये तो हो ही नहीं सकता था। हरसुख राय गुरुजी के बारे में वैसे भी आप कैसे आंसर कर सकते हैं, और मोहर सिंह और तफजल, इनमें दो में आपको कंफ्यूजन था। वैसे इस सवाल का ठीक आंसर क्या रहेगा, देखो तफजल हुसैन इस सवाल का ठीक आंसर है। हुआ यूं था कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति जो थी ना उसमें रोहतक के रंगाड़ों ने खरखोदा के जो किसान नेता थे ना, बिसारत अली थे, एक बाबर खान थे, उनके साथ मिल के और ब्रिटिश के जितने भी ठिकाने थे उन पे अटैक किया था। ब्रिटिश के जो भी खजाने थे उनको लूटने की कोशिश की थी और साथ में आ गए थे उनके प्लस में दिल्ली के रहने वाले थे ये तफजल हुसैन। और तफजल हुसैन दिल्ली के रहने वाले आए, ये कहाँ पे, ये आए सांपला में। सांपला में यूरोपीय बस्तियां जितनी भी थी उनको सबको लूट लिया था। ब्रिटिश ठिकाने अगेन उन्होंने भी ध्वस्त किए थे। के अलावा महम हुआ, मदीना हुआ, मांदोठी हुआ, यहाँ पे भी इन्होंने जितने भी टैक्स ऑफिस थे उनको लूटा, वहाँ का जो खजाना था वो खाली किया, ब्रिटिश घरों को जलाया था। तो ऐसे करके इन्होंने सबने उत्पात मचाया था। खैर वो हमारे पॉजिटिव था इंडिया के लिए तो देखा जाए तो। तो रोहतक के अंदर ब्रिटिश ठिकानों पर आक्रमण किया था बिसारत अली खान ने, बाबर खान ने, रोहतक के जो रंगाड़े थे उन्होंने, और दिल्ली के तफजल हुसैन ने। तो ऐसे करके इसका ठीक आंसर हमारा ए ऑप्शन बिल्कुल परफेक्ट था। अगला सवाल भी आपके लिए इजी रहा होगा, मोरनी पहाड़ियों का। मोरनी पहाड़ी आपको सबको पता है कि हिमालय की रेंज है ये, लेकिन हिमालय की तो रेंज है पर हिमालय में इन्होंने ना दो ऑप्शन दे दिए आपको। पहले दो ऑप्शन तो आप लोग इजीली करेक्ट गलत कर ही दिए थे आपने, लेकिन इनमें से एक हिमालय का एक तो दिया है आपको आउटर बाह्य श्रृंखला दी है और एक दिया है आंतरिक यानी कि इनर। तो आप लोग बहुत बार ये पढ़ा होगा आपने, शिवालिक के बारे में पढ़ा, और शिवालिक जो श्रेणी है उसी का ही तो मोरनी हिस्सा है। अब ये हिमालय की आउटर रेंज है, सबसे नई बनी रेंज है, नवीनतम रेंज है, तो इसका ठीक आंसर हमारा सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल परफेक्ट रहेगा। जिस बच्चे का ये पेपर था उसने बिल्कुल ठीक कर रखा है वैसे ही आंसर। और अगर हम बात करते हैं शिवालिक की या हिमालय की इस मोरनी की, तो इसकी सबसे ऊंची चोटी करोह चोटी है और इसकी ऊंचाई कितनी है, इसकी ऊंचाई भी आपको थोड़ा ज्ञात रहना चाहिए, 1514 मीटर है इसकी ऊंचाई, ठीक है ना। ये एच एस एस सी मानती है वैसे, लेकिन चौदह सौ सतासठ के आसपास इसकी रियल बताते हैं।
खैर, अगला जो हमारा सवाल पूछा था वो भी यकीनन आपने ठीक किया होगा। Haryana में गिद्ध संरक्षण केंद्र कहाँ पे है? वल्चर्स जो सेंटर है ना वो पिंजौर के अंदर पड़ता है। ये भी सवाल इन्होंने पंचकुला का ही पूछ लिया। इसके बाद में Haryana में टोटल तहसील कितनी है ये पूछी है, तो तहसील Haryana में 95 है, ये भी बिल्कुल सही आपने ठीक किया होगा, इन बच्चे ने भी सही कर रखा है। वैसे Haryana में खेलो इंडिया महिला तीरंदाजी रैंकिंग प्रतियोगिता का आयोजन, मैं डेली करंट अफेयर पढ़ाता हूँ स्टार आईक्यू पे, और अगर आप अप्रैल महीने के करंट अफेयर देखोगे ना तो मैंने एक क्वेश्चन पढ़ाया था सोनीपत के अंदर, अप्रैल 2023 के करंट अफेयर का क्वेश्चन है ये वाला, इसलिए कहता हूँ डेली करंट अफेयर जरूर पढ़ा करो। खेलो इंडिया महिला तीरंदाजी रैंकिंग प्रतियोगिता का आयोजन हुआ था सोनीपत में। मैंने ऐसे करके पढ़ाया था इसको कि स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया है, उसमें जो चेयरपर्सन ललिता शर्मा ने इनके बारे में अनाउंसमेंट किया था कि सोनीपत के अंदर होने वाले गेम है। सो, ये सिंपल और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी था। देखो एक ही क्वेश्चन आया आपका हो सकता करंट अफेयर से, एक क्वेश्चन भी गेम चेंजर होता है। जिनके नंबर 89 आते हैं उनको वैल्यू पता होती है कि एक नंबर की क्या वैल्यू है। खैर, यूपीएससी के चेयरमैन जो कालांतर में Haryana के राज्यपाल भी बने थे, the chairperson chairman of UPSC who subsequently become the governor of Haryana. अब ये थोड़ा सा कंफ्यूजन रहा होगा बच्चों को, हालांकि इन्होंने गलत कर दिया, ये आंसर इसका बी ठीक नहीं होगा। मुजफ्फर हुसैन बरूनी जो खुद सिविल सर्विस अधिकारी बने थे, ध्यान रखना ये अधिकारी बने थे, आईसीएस अधिकारी, इंडियन सिविल सर्विस अधिकारी, ये Haryana के आठवें राज्यपाल थे। इन्होंने ये नहीं पूछा कि यूपीएससी अधिकारी आईएएस कौन बने, इन्होंने ये पूछा था कि यूपीएससी के चेयरमैन कौन बने। तो एक्चुअली इस सवाल का ठीक आंसर जो है ना हमारा ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा, यानी कि ए आर किदवई साहब, ए आर किदवई साहब जो है ना ये बने थे। अब इनका पूरा नाम जो है ना वो भी मैं आपको बता देता हूँ, इनका नाम है ए के एच एल ए क्यू, अल्लाह उर रहमान किदवई, ठीक है ना। तो ये बात आप लोगों को याद करना एक तो। अच्छा, इसके अलावा ये जो है ना आ, मतलब कई राज्यों के राज्यपाल रहे, वैसे अपने Haryana के तेरहवें नंबर के आ, Haryana के अंदर जो है ना राज्यपाल रहे थे ये किदवई साहब, फोर्टीन्थ राज्यपाल रहे थे शायद, हाँ फोर्टीन्थ राज्यपाल रहे थे, फोर्टीन्थ नंबर के राज्यपाल रहे थे Haryana के अंदर ये। और इनसे पहले जो रहे थे मतलब इस टाइम पे मुख्यमंत्री ओम प्रकाश चौटाला जी थे, भूपेंद्र सिंह हुड्डा का भी कार्यकाल इन्होंने देखा है, बल्कि ओपी वर्मा इनसे पहले राज्यपाल थे तेरहवें और चौदहवें नंबर पे फिर ये आ गए थे। और इनके बाद में फिर जगन्नाथ पहाड़िया आए थे पंद्रहवें नंबर पे, सोलहवें पे सोलंकी आए थे, सत्रहवें पे सत्यदेव नारायण और अठारहवें पे अब चल ही रहे हैं बंडारू दत्तात्रेय जी, ठीक है। हालांकि ऐसा नहीं कि Haryana के राज्यपाल रहे हैं, ये राज्यपाल तो राजस्थान के भी रहे हैं, राजस्थान के अलावा वेस्ट बंगाल के भी रहे हैं, बिहार के तो बल्कि ये दो बार राज्यपाल रह चुके हैं ये। और ये यूपीएससी के चेयरपर्सन रहे, मतलब चेयरमैन रहे, यही बात ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या इनके एग्जाम पर्सपेक्टिव जो हमारा क्वेश्चन सीधा सीधा पूछा गया है। अच्छा सर, ये यूपीएससी के चेयरमैन जो है ना वो कब से कब तक रहे थे? तो ये रहे थे 1974 से लेकर 1977 तक, 1974 से 1970 तक जो है ना ये यूपीएससी के चेयरमैन रहे थे, इस बात को याद रखना। उसके बाद Bihar, West Bengal, Haryana and all बाकी राज्यों के ये गवर्नर भी रह गए थे, ठीक है।
तो खैर ये याद रखना। वैसे इनका जन्म कब हुआ था बताऊं आपको मैं, इनका जन्म हुआ था एक जुलाई को हुआ था, एक जुलाई 1921 को जो है इनका जन्म हुआ था। और ये थे कहाँ के वैसे? वैसे ये आ, उत्तर प्रदेश के थे मेन तो कह सकते हो। उस टाइम पे ये यूनाइटेड प्रोविंसेस था, ठीक है ना, कई सारी जगहों को मिला, मतलब उस टाइम पे बाराबंकी का एरिया आता था इनका, बाराबंकी बारह गांव का ऐसा कुछ इलाका था। आ, मुझे लंबे टाइम से पढ़ा हुआ है, थोड़ा याद तो नहीं आ रहा एग्जैक्ट तो, पर बाराबंकी के आसपास का ही क्षेत्र था इनका। अभी यूपी का कह सकते हो मोटे तौर पे आप लोग, अब दुनिया में तो है नहीं है, ठीक है। तो इनका देहांत कब हुआ था? इनका देहांत हुआ था 24 अगस्त 2016 को इनका देहांत हो गया, ठीक है, नई दिल्ली के अंदर हुआ था। काफ़ी सारी इनके पास एजुकेशन वगैरह का था, तो ये वेरी इंपॉर्टेंट, तो आप इनको याद कर सकते हो। बी एन चक्रवर्ती Haryana के सबसे लंबे टाइम तक राज्यपाल रहे थे, इनका कार्यकाल के दौरान देहांत हो गया था, ठीक है ना, तो ये ध्यान रख लेना आप लोग। सो ए ऑप्शन जो है ना इसका बिल्कुल ठीक था जिस बच्चे ने किया था। इसके बाद में जो अगला क्वेश्चन पूछा था कि चावल की फसल को अधिक परंपरागत फसल के रूप में कहिएगा, या चावल की फसलों को दूसरी जगह, मतलब चावल की जगह अन्य फसल लगाने के लिए कौन सी योजना, इस योजना को मैंने शायद अपने सेशन में दसियों बार बताई होगी, मैं कोई एक महीने का करंट अफेयर नहीं कहूँगा, ये कई बार मैंने पढ़ा दिया। ये लास्ट टाइम एचपीएससी में भी पूछा गया था, Haryana सिविल सर्विस एग्जाम में भी। वैसे एचपीएससी की अगर आप तैयारी करना चाहते हो तो स्टार आईक्यू एप्लीकेशन पे मेरा आधारशिला बैच है, जो अभी पाँच दिसंबर तक आपका डिस्काउंटेड प्राइजेस पे है, केवल वन ट्रिपल नाइन में है, तो आप उसको अवेल कर सकते हो स्टार आईक्यू एप्लीकेशन पे जाके, ठीक है ना। स्टार आईक्यू एजुकेशन पे Haryana सिविल सर्विस या एचसीएस का बैच है, आप उसको अवेल कर सकते हो। वेबसाइट भी है star I Q education dot com, वहाँ से भी आप देख सकते हो, ठीक है। तो मेरा पानी मेरी विरासत योजना ये करंट अफेयर आपका था, ये एचपीएससी में मई वाले महीने में पेपर में आया भी था। इस योजना की स्टार्ट की शुरुआत हुई थी छः मई, छः मई 2019 को जो है ना इसकी शुरुआत की गई थी। और ये चावल की बजाय अन्य फसल कोई भी लगाता है तो उनको सात हज़ार रुपये प्रति एकड़ दिए जाते हैं। और इसके लिए मेरा पानी मेरी विरासत योजना की ब्रांड एम्बेसडर भी मनिका शोकंद है। चावल की बजाय जैसे बाजरा लगा लो, गन्ना है, कपास है, मक्का है, अरहर है, मूंग है, तिल है, जो भी खरीफ फसल उगा सकते हो उसकी जगह पे। ये भी पंचकुला से एक क्वेश्चन और पूछ लिया, national institute of fashion technology कहाँ पे है? ये पंचकुला के अंदर है, सत्रहवां भारत का ये बना था। ये क्वेश्चन मैंने रात ही वीडियो में पढ़ाया था, अगर आपको याद हो तो। मुख्य सूचना अधिकारी, वैसे तो मैंने पहले भी कई बार पढ़ा दिया, लेकिन रात रिवीजन करवा रहा था, चीफ इंफॉर्मेशन ऑफिसर, और ये है श्री विजयवर्धन साहब, ऑप्शन नंबर सी इसका ठीक है। संतों वाला भी रात ही मैंने पढ़ाया था, अगर आपने ध्यान दिया हो तो। संतों में कौन सा पूर्ण भगत, पूर्ण भगत के नाम से Haryana के अंदर जो है ना वो किस संत को जाना गया है? तो पूर्ण भगत के नाम से जाना गया है बाबा चौरंगीनाथ को, ऑप्शन नंबर सी ठीक है। इनको सिद्ध चौरंगीनाथ या करुणाजनक की कहानी के नाम से फेमस है ये, भगत पूर्ण के नाम से भारत के पंजाब से लेके बंगाल तक ये बहुत <clears throat> लंबे समय से जो है ना इन्होंने यात्रा ही की थी भारत के अंदर। और पारंपरिक गुरु गोरखनाथ, गुरु भाई, मतलब गुरु गोरखनाथ या गोरख संप्रदाय से संबंधित है कह सकते हो आप ये। सो इस सवाल का ठीक आंसर भी आपका जो है ना वो सी था। होप आपको ये पेपर अच्छा लगा होगा और आपका फीडबैक भी आप मुझे दे सकते हो। शुक्रिया, राधे राधे डियर।